नमस्कार दोस्तों, मैं तेजवीर सिंह Aap Tak Sports न्यूज में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा गुजरात जायंट्स और केकेआर के बीच होने वाले मैच का dream 11 prediction क्या होगा। तो दोस्तों, हमेशा की तरह मैं आपको फिर विद प्रूफ दिखाऊंगा कि कल जो मैंने टीम बताई थी उस टीम का बनाने से लोगों को क्या फायदा हुआ है, ये मैं वीडियो के अंत में आपको जरूर बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले बात करता हूं मैं गुजरात जायंट्स और केकेआर के बीच होने वाले मैच के बारे में। तो दोनों टीमों के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूं तो रिद्धिमान साहा ने दोनों पारियों में जो मैच खेले हैं, दोनों मैचों में जो रन बनाए हैं वो कुछ इस तरीके से हैं। आपने देखा होगा एक में उन्होंने 25 बनाए थे, एक में 14 रन बनाए थे। अगर मैं शुभमन गिल की बात करता हूं तो शुभमन गिल ने पहले मैच में तिरसठ और दूसरे मैच में भी 14 रन बनाए थे। तो दोस्तों ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। वहीं सुदर्शन को अगर मैं बात करता हूं तो सुदर्शन ने पहले में 22 और दूसरे में बासठ, यानी उन्होंने सबको प्रभावित किया है। तो दोस्तों अब मैं बात करता हूं कप्तान हार्दिक पांड्या ने। हाँ, कप्तान हार्दिक पांड्या ना तो बॉलिंग से अच्छा प्रदर्शन कर पाए हैं और ना ही बैटिंग से। अगर मैं विजय शंकर की बात करूं तो बॉलिंग तो उन्होंने नहीं की है, लेकिन उन्होंने बैटिंग में ठीक-ठाक परफॉर्मेंस किया है। वहीं राहुल तेवतिया की बात करता हूं तो उन्होंने भी ठीक-ठाक परफॉर्मेंस किया है। राशिद खान ने बॉलिंग से सबको प्रभावित किया है। तो दोस्तों मोहम्मद शमी ने भी बहुत अच्छी बॉलिंग की है। जोश लिटिल ने इतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया, यश दयाल ने तो बिल्कुल भी प्रभावित नहीं किया है, तो अल्जारी जोसेफ ने भी अच्छा परफॉर्म किया है। तो दोस्तों अगर मैं गुजरात जायंट्स की बात करूं तो गुजरात जायंट्स में कुछ खिलाड़ी हैं जो कि आपके सामने परफॉर्मेंस है, जिन्होंने आप अच्छा परफॉर्म किया है, जिनको आप अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। वो क्या खिलाड़ी होंगे मैं आगे बताऊंगा। अगर मैं बॉलिंग में ही बात करता हूं तो मोहम्मद शमी ने चार ओवर की अमूमन बॉलिंग करते हैं वो। मैंने दोनों मैचों के बारे में बताया है कि चार ओवर तक उनको फेंकवाए जा सकते हैं, तो उन्होंने एक में दो विकेट लिए हैं, एक में तीन विकेट लिए हैं। हार्दिक पांड्या ने तीन ओवर तक फेंके हैं, लेकिन उनको कोई भी विकेट दोनों मैचों में नहीं मिला है। जोश लिटिल ने एक मैच में जरूर एक विकेट लिया था, लेकिन दूसरे में उनको नहीं मिला था। वहीं राशिद खान ने बेहतरीन प्रदर्शन किया है। राशिद खान को चार ओवर फेंकने का पूरा कोटा मिलता है, तो उन्होंने देखा था कि पहले में दो विकेट लिए थे और तीसरे में तीन विकेट लिए थे, और वैसे भी वो इस समय अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। वहीं अल्जारी जोसेफ की बात करते हैं तो वो भी चार ओवर का कोटा पूरा करते हैं और दो, दोनों मैचों में दो दो विकेट उन्होंने लिए हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप इनको खिलाड़ियों को शामिल कर सकते हैं। अब आता हूं मैं केकेआर के परफॉर्मेंस के बारे में। केकेआर के परफॉर्मेंस की अगर बात की जाए तो उसका टॉप ऑर्डर ज्यादा अच्छा काम नहीं किया है, हालांकि मिडल ऑर्डर ने अच्छा परफॉर्म किया है, उसकी वजह से उसने एक टीम में एक मैच को हारा है और एक मैच को जीता है। अगर गुरबाज की टॉप ऑर्डर की बात करूं तो सिवाय गुरबाज के अलावा कोई भी अच्छा नहीं कर पाया है। तो वहीं पर नीतीश राणा ने भी पहले मैच में अच्छा थोड़ा किया, लेकिन दूसरे मैच में नहीं कर पाए। वहीं वेंकटेश अय्यर ने पहले मैच में चौंतीस रन बनाए, लेकिन दूसरे में तीन पर आउट हो गए। वहीं रिंकू सिंह ने पहले में कुछ नहीं किया तो दूसरे में शार्दुल ठाकुर के साथ अच्छे रन बनाए, छियालीस रन बनाए, जिसकी वजह से उनको जीत हासिल हुई। तो दोस्तों कंटिन्यूस किसी ने परफॉर्म नहीं किया है। अगर इसमें कंटिन्यूस की बात करते हैं तो हम गुरबाज को ले सकते हैं। अगर हम बॉलिंग सेशन में अगर जाते हैं तो हम सुनील नारायण के बारे में सोच सकते हैं कि सुनील नारायण ने एक अच्छा परफॉर्म किया है। वहीं पर शार्दुल ठाकुर ने बैटिंग से अच्छा परफॉर्म किया है, लेकिन बॉलिंग से अच्छा नहीं किया है। तो वहीं पर अगर बात करते हैं सुनील नारायण और वरुण चक्रवर्ती के बारे में और शार्दुल ठाकुर के बारे में, तो ये तीन खिलाड़ियों को आप अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। तो दोनों टीमों के परफॉर्मेंस को मैंने आपको यहां पर दिखाया है। मैं बात कर रहा हूं दोनों टीमों के की प्लेयर्स के बारे में। तो की प्लेयर्स में अगर आप बात करें, बेस्ट परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, तो उसमें हम सुदर्शन को ले सकते हैं, शुभमन गिल को ले सकते हैं, रिद्धिमान साहा को रख सकते हैं, राशिद खान को रख सकते हैं, मोहम्मद शमी को रख सकते हैं और अल्जारी जोसेफ को। लेकिन डेविड मिलर जिस तरीके का परफॉर्मेंस कर रहे हैं तो उनको भी हम नकार नहीं सकते। ही कुछ केकेआर की तरफ से भी कुछ अच्छे खिलाड़ी हैं जिन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, वो कौन-कौन से हैं आइए जानते हैं। तो मैं उससे बात करता हूं गुरबाज के बारे में, तो गुरबाज ने अच्छा परफॉर्म किया है। वहीं रिंकू सिंह को भी ले सकते हैं, शार्दुल ठाकुर है, आंद्रे रसेल कभी भी अपने फॉर्म में आ सकते हैं उस तरीके से, और सुनील नारायण कंटिन्यूस अपना बॉलिंग से तो कर रहे हैं और जिस दिन वो बैटिंग में भी अगर उनको मौका मिलता है तो वो कभी-कभी बॉलिंग को भी अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों अब कैसी रहेगी dream 11 की टीम, आइए इसके बारे में भी और जान सकते हैं। तो हम जानते हैं कि हमें कैसी टीम बनानी चाहिए, मैंने कैसी टीम बनाई है वो भी मैं आपको दिखाता हूं। तो सबसे पहले मैं विकेट कीपर बल्लेबाज की तरफ अगर आता हूं तो विकेट कीपर बल्लेबाजों में मैं सबसे पहले गुरबाज को चूज करूंगा। के साथ साथ एक और विकेट कीपर बल्लेबाज है जो कि थोड़ा अच्छा कर रहा है, मैं बात कर रहा हूं रिद्धिमान साहा का। हालांकि लिटन दास अच्छे खिलाड़ी हैं लेकिन उनकी अभी सीरीज चल रही है तो वो खेल नहीं सकते हैं, तो मैं रिद्धिमान साहा को दूंगा क्योंकि रिद्धिमान साहा ने भी मिला जुला प्रदर्शन किया है और सबसे बड़ी बात यह है कि वो ओपनिंग में आते हैं। वहीं अगर मैं बैटिंग की बात करता हूं तो बैटिंग में हम शुभमन गिल को करेंगे क्योंकि शुभमन गिल ने अमूमन एक अच्छे खिलाड़ी तो है ही है, फॉर्म भी अच्छा चल रहा है, लेकिन जिस तरीके का परफॉर्म वो कर रहे हैं तो वो कभी भी मैच को जिता सकते हैं। और ग्रांड लीग के लिए, स्मॉल लीग के दोनों को आप चूज कर सकते हैं। वहीं पर मैं जिस तरीके की बैटिंग चल रही है कोलकाता की उस तरीके से तो बी ऊपर के जो बैट्समैन है, टॉप ऑर्डर बैट्समैन है, वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए हम साई सुदर्शन को चौथे नंबर पर और डेविड मिलर को हम एज ए फिनिशर के रूप में देख सकते हैं। अगर केकेआर पहले लास्ट में बैटिंग करती है, टॉस जीतती है, तो हो सकता है कि उसमें एक अहम भूमिका निभा सकते हैं। बात कर रहा हूं ऑलराउंडर सेशन की। ऑलराउंडर में अगर आप बात करते हैं तो सुनील नारायण इसमें सबसे फर्स्ट चॉइस रहेंगे क्योंकि सुनील नारायण बॉल से बहुत अच्छा प्रदर्शन और कर रहे हैं, कभी-कभी बैटिंग से भी वो अच्छा काम कर देते हैं। तो सुनील नारायण के साथ अगर मैं दूसरे खिलाड़ी को रखना चाहूं तो आंद्रे रसेल को रखूंगा, क्योंकि आंद्रे रसेल कभी-कभी लास्ट के ओवरों में अच्छा प्रदर्शन कर पाते हैं, अच्छे विकेट्स निकाल पाते हैं, जिन्होंने पिछले आईपीएल में भी ऐसा कारनामा किया है। तो दोस्तों अब आते हैं बॉलिंग की तरफ। तो बॉलिंग में सबसे फर्स्ट चॉइस तो राशिद खान का ही रहने वाला है कि राशिद खान को चूज किया जाए। उसके बाद शार्दुल ठाकुर को, शार्दुल ठाकुर जिस तरीके की बैटिंग करते हैं उस तरीके से वो एक बैटर के काम पूरा कर देते हैं और एक दो विकेट भी निकाल सकते हैं। और मोहम्मद शमी की अगर मैं बात करता हूं तो मोहम्मद शमी तो कंटिन्यूस अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, उनको हर मैच में दो एक दो एक तीन विकेट लगभग निकाल रहे हैं। वैसा ही काम अल्जारी जोसेफ भी कर रहे हैं। तो ये खिलाड़ी बॉलिंग में बेटर रहेंगे। तो अब इन सब के बाद एक मेन पॉइंट्स आता है कैप्टन और वाइस कैप्टन का, कि कैप्टन किसे बनाया जाए और वाइस कैप्टन किसे बनाया जाए। तो दोस्तों इसमें आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए अलग रहेगा और स्मॉल लीग के लिए अलग रहेगा। वैसे मैंने इसमें दो टीमें बनाई हैं, मैं दोनों टीमों को आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों अगर मैं वाइस कैप्टन और कैप्टन की बात करता हूं तो वाइस कैप्टन में मैं सबसे पहले राशिद खान को प्रीफरेंस दूंगा, क्योंकि राशिद खान जिस तरीके का आप बॉलिंग में प्रदर्शन कर रहे हैं, अगर वो दो विकेट इस मैच में भी निकाल लेते हैं तो वो आपको ग्रैंड लीग को जिता सकते हैं। और जिस तरीके से अगर उनका बैटिंग में भी नंबर आ जाता है तो वो अच्छी बैटिंग भी करते हैं। कप्तानी की अगर मैं बात करता हूं तो गुरबाज को दें, क्योंकि गुरबाज ने इन दोनों मैचों में अच्छा परफॉर्म किया है और वो सबसे पहले ओपनिंग में आते हैं तो उनके लिए चांसेस ज्यादा हैं। तो दोस्तों ये थी पहली टीम जिसको मैंने आपको पूरा बताया। अब मैं बात करता हूं दूसरी टीम के बारे में। दूसरी टीम में भी अगर आप बात करते हैं तो सबसे पहले विकेट कीपर में अगर आप किसी को चूज करते हैं तो वो गुरबाज को ही फर्स्ट प्रीफरेंस दें, क्योंकि वो ग्रैंड और स्मॉल लीग में आपके लिए बढ़िया ऑप्शन हो सकते हैं। वहीं मैं अगर दूसरे खिलाड़ी की बात कर रहा हूं, मैं बैटिंग सेशन की तरफ आ जाता हूं, वहां पर आप शुभमन गिल को मौका दें और एक बार नीतीश राणा को इस पर मौका दें। उनमें से एक खिलाड़ी को निकालकर डेविड मिलर को हटाकर वहां पर आप दे सकते हैं। अगर डेविड मिलर किसी भी कारणवश नहीं चलते हैं तो रिंकू सिंह और साई सुदर्शन ये अच्छा बैकअप कर सकते हैं, जो कि कलकत्ता जिस तरीके से परफॉर्म कर रही है उस तरीके से वो आपको बेनिफिट दे सकते हैं। ऑलराउंडर में अगर आप बात करते हैं तो ऑलराउंडर में हार्दिक पांड्या को इसमें मौका दें, क्योंकि हार्दिक पांड्या का उसमें परफॉर्मेंस जितना अच्छा नहीं रहा है लेकिन वो कभी भी मैच को बदल सकते हैं, तो वो कप्तानी पारी कभी कभी खेल देते हैं और विकेट भी निकाल देते हैं। तो आप हार्दिक पांड्या को और वरुण चक्रवर्ती को इसमें जरूर खिलाएं। और बॉलिंग में तो मैंने पहले ही बताया था वरुण चक्रवर्ती और अल्जारी जोसेफ, क्योंकि वहां हमारे पास इतने ऑप्शन नहीं है तो हमें चूज करने पड़ेंगे। तो यहां पर आप इसमें अल्जारी जोसेफ और वरुण चक्रवर्ती को मौका दे सकते हैं और मोहम्मद शमी को। अगर इनमें कैप्टन और वाइस कैप्टन की मैं बात करता हूं तो कैप्टन और वाइस कैप्टन में अगर आप जाएं तो शुभमन गिल की तरफ भी जा सकते हैं, क्योंकि शुभमन गिल जिस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहे हैं उससे एक बड़ी पारी खेल देते हैं तो वो आपके ग्रैंड लीग को निश्चित ही आपको जिता सकता है। तो दोस्तों अगर मैं इसके बात करता हूं वाइस कैप्टन की, तो वाइस कैप्टन की तरफ अगर आप जाएंगे तो मैं राशिद खान के लिए आपको बोलूंगा, क्योंकि मैंने भी राशिद खान को ही चूज किया है। तो दोस्तों अगर आप इस तरीके की टीम बनाते हैं तो निश्चित ही एक अमाउंट, अच्छा अमाउंट आप जीत सकते हैं। तो दोस्तों ये है कल होने वाले मैच की पूरी जानकारी। तो आप इस तरीके की टीम बना सकते हैं, लेकिन मैं ये जो टीम दिखा रहा हूं ये वो टीम है जिसने बारहवीं ग्रैंड लीग में बारहवां नंबर प्राप्त किया था। ये जो मैंने टीम बताई थी, आप मेरे पिछले वीडियोज में जाकर इसकी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों आप इसी तरीके से आज की टीम जो मैंने बनाई है उससे भी कुछ सीखकर, उससे भी कुछ अगर आपको नॉलेज मिलता है तो आप जीत सकते हैं। लेकिन ये देखिए गारंटी नहीं है, ये एक अनुमान है, आप इससे पता कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो और मेरे वीडियोस आपको अच्छे लगते हो तो प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें, जिससे आपको इस तरीके की और भी वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।